The Kashmir Files film को लेकर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi ने कुछ ऐसा अलग एंगल दिया कि जिसे सुनते ही आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जहां Bihar में नीतीश सरकार ने The Kashmir Files को टैक्स फ्री कर दिया, वहीं वहां के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi बौखला उठे हैं। Jitan Ram Manjhi ने इस film को लेकर ट्वीट कर कहा, The Kashmir Files आतंकवादियों की एक गहरी साजिश भी हो सकती है, जिसे दिखाकर आतंकी संगठन कश्मीरी ब्राह्मण में खौफ एवं डर का माहौल बना रही है, ताकि डर से कोई भी कश्मीरी ब्राह्मण फिर से कभी भी कश्मीर ना जा पाए। यही नहीं, उन्होंने ये तक कह डाला कि The Kashmir Files film के पूरे टीम की आतंकी कनेक्शन की जांच होनी चाहिए। ऐसा कहकर Jitan Ram Manjhi ने इस पूरे film की रुख ही बदल दी। साथ ही अगर आप इस पर Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी की बात सुनेंगे और जिस तरह से एचएम ने उन पर तंज कसा, आप हंस हंस कर लोटपोट हो जाएंगे। दरअसल Bihar की सरकार ने जब ये film टैक्स फ्री करने की बात सामने रखी तो राबड़ी देवी ने इसका विरोध करते हुए कहा कि एक film गुजरात के गोधरा दंगे पर भी बननी चाहिए, और जिसके बाद एचएम ने राबड़ी देवी पर तंज कसते हुए कहा, क्यों नहीं देश के चारा घोटाला और कम समय में संपत्ति बनाने पर भी film बननी चाहिए। The Kashmir Files film को लेकर ऐसे वाद विवाद चल रहे हैं कि ये film नहीं जैसे कोई पॉलिटिकल मुद्दा बन गया हो। फिलहाल आपकी क्या है राय इस पर कमेंट पर बताइए और ऐसे न्यू अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।